प्रेशर क्यों इतना बढ़ रहा है एकुटी मारकेट में और क्या कोई वान फैक्टर है या मल्टिपल कारणों की वज़े से मल्टिपल कारण है बड़ा फैक्टर तो जो एक बढ़ती बॉंड डील की चिंता बनी हुई है थोड़ा कूल ओफ हमने देखा था कल जब सुबह हम बात कर रहे थे उसके वज़े से बाजार का अच्छा मूड हुआ था अब वापस बॉंड डील उचल कर 5% पर आ गई है और उससे ग्लोबल मारकेट का मूड महल बिगड रहा है तो कल जब इस समय हम बात कर रहे थे तो 4.8% पर थी अमेरिका की 10 साल की बॉंड डील वही बढ़कर आपके वापस 4.96% पर आगे 5% के बेहत करीब तो कल और आज की बीच में 15 बेसिस पॉंड से जादा की मूव आपको बॉंड डील में आते हुई दिख रहे है और उसी का इमपक्ट आप देख रहे हैं तो उसकी वज़े से तो डेफिनेटली ग्लोबल बाजारों का मूड महौल आपको बिगड़ते हुँ दिख रहे है और अक्रॉस दो बॉर्ड आट इशिया में भी देखे काफी भारी कमजोरी आ रही है डेट से दो परसेंट आपको जपान और कोरिया की बाजार इस समय गिरते हुए दिखेंगे कोरिया का जीडीपी डेटा भी थोड़ी दिर पहले आया था जो अनुमान से कमजोर था तो उसका भी आपको इमपक्ट आते हुए दिख रहा है करीब 85 अंक नीचे इस समय ट्रेड कर रहा है तो परिशानी तो बाजार में अक्रोस दो बोर्ड आपको आते हुए दिख रही है इसके अलावा अगर आप देखेंगे कल नतीजों का भी थोड़ा इंपक्ट था अमेरी की बाजार में और साथी इंपक्ट आया है कुछ डेटा का भी इनके जो न्यू होम सेल्स डेटा है वो अनुमान से भेतर आए वो भी उस समय जब आप देख रहे हैं कि इनके होम लोन रेट से करीब 23 साल की उचाई पर है वहाँ से बाजार का मूड बिगड़ा नतीजों को तक हैर भारी भरकम रियाक्शन आपको आते होई दिखाए जिसकी वज़े से हम रेख रहे हैं कि कल 2% आपका नास्डाक टूटा है आठ महीने की सबसे बड़ी इंट्राडे गिरावट आपने कल नास्डाक में आती होई देखिए डाव relatively better था सिर्फ 100 अंक आपको फिसलते होई दिखाए बट S&P 500 यहाँ पर आपने देखाए कि यह 42 के नीचे बंद हुआ है और यह important support बाजार मान रहा था जिसको कल तोड़ के उसके नीचे बंद हुआ है तो थोड़ी चिंता broader markets में भी आपको अमेरिकी बाजारों में आती होई दिखी इनफाक्ट S&P 500 और NASDAQ दोनों अगर आप देखेंगे तो पांच महिनी के निचले सर पर गिर चुके है तो परिशानी तो अमेरिकी बाजारों में आपको clear cut दिखी रही है जैसे मैंने का नतीजों का reaction था alphabet का share कल 9.5% तूटा है और context के लिए आखरी बार जब इतनी बड़ी गिरावट इसमें आई थी intraday तो वो COVID का sell-off था यानि कि मार्च 2020 में जो बड़ी गिरावट आई थी COVID sell-off में उसके बाद की सबसे बड़ी intraday गिरावट कल आपने alphabet में आती हूँ दिख रही है तो वहां से definite pressure आपने NASDAQ पर बनते हो दिखा और बाजार के पर बनते हो दिखा meta के नतीजे आये थे ये कल 4% लोड़कते हो दिखा है Boeing के numbers आये थे ये कल 0.5% तूटा है तो एक तो नतीजों पर बहुत शाप sell-off आते हो आपको दिखा तूसरा बढ़ती bond yield का दबाव था तो दोनों factors की वज़े से कल अमेरिकी बाजार में weakness आई है आज Amazon और Ford के नतीजे आने वाले हैं तो उस पर भी बाजार आपको react करते हो दिख सकते हैं साथी US का Q3 GDP डेटा का पहला print आने वाला है 4.7% growth का अनुमान है तो growth तो बढ़िया रहने वाली है वहाँ पर कोई चित्ता नहीं है बड़ बाकी सारे factors हैं जो अमेरिकी बाजारों पर दबाव बना रहे हैं यॉरप के बाजारों में हलकी बड़त आपने देखी है आज of course react करते देखेंगे आज ECP की policy भी आने वाली है तो उस पर भी बाजार की नजर बनी रहीगी इसके अलावा dollar index ये वापस बढ़कर दो हफ़ते की उचाई के करीब आ गया है कच्चा तेल कल 2% उचल कर 90 डॉलर पर आपको आते हैं सोना वापस 2000 डॉलर के करीब आ रहा है बेस मेटल्स में उतना आक्शन नहीं था बट शुगर के दाम आपके 12 साल की उचाई पर है तो across the boat थोड़ी परिशानी इस समय वापस बाजार के लिए बन रही है हेवी हेवी सेल आफ कल हमने equity markets में देखा है चलिए तो अच्छे संकेत तो नहीं अब हमारे market उस पर कैसे देखने वाली बात होगी धन्यवादी पूरी detail के लिए